सब्सक्राइब तो इस यूटूब चैनल और प्रेस्ट बेल आइकान सब्सक्राइब नेवर मिस एनी अपडेट हलो फ्रेंड्स मैं से अंबर्मा एक बार अपका फिर से केमिकल पीडिया में सौगत करता हूँ आज का उमारा जो CRE में new topic है वो rate equation हम निकालेंगे first order system का zero order system का तो इसमें rate निकालने के लिए हम कैसे क्या करते हैं उसके बार हम बात करेंगे उसकी derivation के बार हम बात करेंगे किस टैप से हम उसका derivation करेंगे इन दोनों के खास तोर पर exam में question पूछे जाते हैं इसलिए इन दो तो order के हम बात में बात इसलिए करेंगे क्योंकि जो हम first order अगर reaction का सीख गए किस तरह से rate निकालना है तो second order बहुत simple हो जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं कि first order reaction के कैसे हम rate निकालते हैं तो चलिए देखते हैं basic से चीज़े से तो पहले number हम जान लें उसके definition से कि first order बोलत हैं जिसमें reactant की power का sum हमारा one हो जैसे पूरा definition जैसे मैंने बताया था किसी भी reaction में reactant की concentration की power का sum one हो तो उसे first order reaction बोलते हैं तो चलिए देखते हैं कैसे by example हम एक लेते हैं कोई भी हमारा reactant था A और उसने product बनाया P ठीक तो इसका rate of reaction हम कैसे निकालेंगे minus r a equal to minus d ca upon dt इतना तो बिलकुँ clear होगा इसे हम क्या लिख सकते हैं और k ca की power अगर हम first order एक समाने तो यह क्या one लिखा होगा automatic तो यह हम one कर देते हैं इतने में तो कोई problem होनी नहीं चाहिए तो अब हम क्या करेंगे कि जो concentration का term है उसे एक side करेंगे बागी को दूसरे side में ले जाएंगे तो क्या करेंगे minus d ca upon ca equal to k dt इतने में तो problem आई नहीं होगी अब क्या करेंगे बोच साइद में integration कर देंगे integration करने पर बोच साइड बोच साइड इंटिग्रेशन करने पर तो क्या हो जाएगा minus d ca upon ca equal to k बाहर कर देते हैं हम dt अब limit लगानी है तो concentration है क्या रहा होगा concentration ca not माल लेते हैं और final में कितना पहुंचा होगा ca यह limit हो गया अब इसके बात कर लें शुरुआती कंजिंसा में time 0 time में हमारा ca concentration अब क्या बात करेंगे अब देखें इसको हम लें कैसे solve करेंगे तो इसका क्या हो जाएगा minus को हम अगर आप बाहर ले लें तो क्या होगा इसका ln ca ठीक कितना हमारा हो गया अब क्या हो जाएगा ca naught और यह ca equal to k बाहर हो गया इसको जो हम खोलेंगे तो 1 है इसका t हो जाएगा और limit लगा देंगे 0 से t की तरफ इतना clear है अब क्या करेंगे इसमें limit put करेंगे तो क्या हो जाएगा ln ca minus ln ca naught equal to k t minus 0 इतने में तो कोई problem नहीं है होगा अब बढ़ते हैं एक लिक तरफ क्या होगा देखो ln ca minus ln ca naught minus में है तो मतला divide हो जाएगा जिसम जानते हैं log m minus n का क्या होता है log m upon n इतना तो जानते हैं तो इसको इसी तरह से कर दें क्या हो जाएगा ln ca upon ca naught equal to k t इसमें तो कोई problem negative sign हटाने के लिए हम इससे reverse कर सकते हैं तो क्या हो जाएगा ln ca naught upon ca equal to k t यह आपका rate equation हो गया concentration की term में अगर इसका हम graph द्रा करेंगे तो कुछ इस तरह से graph हमारा आएगा अगर हम graph द्रा करें ln ca naught upon ca और हमारा t के बीच तो इसका जो graph आता है वह हमारा एक कुछ इस तरीके से graph straight line आएगा graph इसका ठीक इसका जो slope हमारा होगा m is equal to k यह हमारा इसका graph आता है अब हम इसको यह तो concentration की term में आ गया अब इसको अगर हम conversion की term में change करना चाहें तो क्या होगा तो एक formula हमने क्या पढ़ा हुआ है ca is equal to ca naught one minus xa यह formula आपको याद रखना पड़ेगा और ऐसे एक formula होता iac equal to 1- ack फार्मुल लुटा इसके तो उतना यू नहों नहीं होता लेकिन यह formula को आप को यूज करना है ज्यादा तो देखें और इसकी यह आप आप एन आप एन इक एक फार्मुली यह इसका ज्यादा यूज दोनों को होता यह ज्यादा रखें तो क्या करेंगे यहां value हम put करेंगे CA का ठीक तो क्या हो जाएगा एलन CA not upon अभी CA की value रखें CA not 1-x equal to kt अब CA not से CA not cancel out हो गया और इसको जो उपा ले जाएगे तो निगेटिव साइन आएगा एलन वन माइनस एक से इक्वल टू केटी यह हमारा रेट इक्वेशन हो गया फर्स्ट और का कनवर्जन की टब में यह दोनों फार्मुले आपको इस्पेसली बिल्कुल याद रखने एक्जाम में इसे नुमेरिकल भी बनते हैं ठीक यह दोनो हाफ- LIC की हाफ लाइफ तो हमने जैसे पढ़ा वह क्या पढ़ा हुआ है कि वह टवम जिसमें कोई-बी commodity मात्रकी आधि हो होता है हाफ-ाफ मतलब जितना इनिशियल में था और त्यवीफ आधा हो जाए यह एनिसाल अरता नाट हो गया हुंए मतलब सुरुगात में सब्सक्राइब था इनिशिय और न्षक्राइब करें पूठ- ग्तिश्मित अब इसमें हम value को put करेंगे lm ca0 upon ca की value क्या हो गई ca0 by 2 is equal to kt half यह हमार हो गया ना t के जगा हमने t half ले लिया और concentration की जगा concentration का आधा ले लिया अगर आपको ऐसे doubt हो तो इसको काम मितला अलग कर सकते हैं यह हमारे इतना equation आगे अब क्या कर सकते हैं यह से हमारा cancel out हो गया अब यह value हमारी 2 चलीए तो उपर क्या होगा ln 2 equal to kt half ln 2 की value हम क्या जानते हैं 0.693 equal to kt half अब t आपके value यहां से क्या आ जाएगा 0.693 upon k यह most important formula है कोई भी competitive examination यह आपके examination के लिए बोर्ड examination के लिए बहुत important formula की फर्स्ट लाग का जो हमारा होता है उसका half order क्या होता है यह किस किस पर depend करता है तिक time पर करता है concentration पर करता है यह आपको जाना यहां से जरूरी है यह तो हमारा होगा first order का जैसे मैंने कहा था अकर first order आपने कर लिए तो second order बहुत easy हो जाएगा तो एक बार आपको दिखा देता हूं second order कैसे होगा आप बिल्कुल सभी से समझ जाएंगे तो देखते हैं 0 order में कैसे हम करेंग तो क्या होगा इसका rate equation कैसे लिखेंगे minus r a is equal to minus d ca upon dt और इसको कैसे हो लिख सकते हैं k ca अगर हम इसको 0 मान रहे तो हम concentration की पार 0 लिखेंगे वह हमने एक लिखा था क्योंकि first order था यहाँ 0 माने से 0 लिखेंगे अब इसको हम expand करें तो क्या होगा minus d ca upon dt equal to किसी के पार अगर 0 जो हो तो इसकी value 1 होता है k into 1 1 से तो कोई मतलब है नहीं अब इसको हम उधर करें minus d ca is equal to k dt फिर से वह हमें process करना है इसका integration करेंगे तो क्या होगा minus बाहर करें d ca is equal to k dt कहां से कहां तक value जाएगा हमारा c a naught से c a और हमारा 0 से t के बीच इसको integrate करेंगे तो क्या है हमारा minus बाहर को रखें इसका d ca हमारा है तो 1 तो यहां हो जाएगा c a तो हमारा हो जाएगा और यहां c a naught और यह c a equal to k यहां 1 है तो t इसका जाएगा integration और यहां 0 से t इसमें कोई problem नहीं है बिल्कुल simple चीज है अब limit को हम रखेंगे तो क्या होगा c a minus c a naught equal to k और यहां हो जाएगा t निगेटिव जिन कौन नल दे तो क्या हो जाएगा हमारा c a naught minus c a is equal to kt यह हमारा आगया बिल्कुल सा सिम्पल सा concentration की term है zero order का rate equation ठीक तो इसी तर इसके आपको first करना था second करना यह एक जाएग में ज्यादा आते हैं इसलिए मैंने इसका derivation आपको करके दोनों बताया इस वीडियो में बस इतना है अगली वीडियो में नेया topic लेकर आएंगे तब तक आप तयार रहें इसकी preparation करे अगर वीडियो पसंद है तो like करना बिल्कुल ना भूले और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें थैंक्यो